हाय फ्रेंड्स, Neeta ki Rasoi में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए लाए हैं बहुत ही स्वादिष्ट ब्रेकफास्ट पालक बड़ी। ये हेल्दी होता है, हेल्दी के साथ साथ ये कम तेल में भी बनता है। आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं फ्रिज में एयरटाइट डिब्बे में 10 से 15 दिन के लिए। इस तरह से आप पालक बड़ी ज़रूर बनाइए। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाया जाता है। हमने एक गुच्छा पालक भाजी ले लिया है, लगभग 300 ग्राम पालक भाजी है। इसे हमने अच्छी तरह से वॉश कर लिया है, डंठल हटा दिया है। हमने पालक भाजी को अच्छी तरह से बारीक बारीक कट कर लिया है। देखिए इस तरह से बारीक कट करना है। और अब हम इसमें बारीक बारीक प्याज डाल देते हैं। हमने एक छोटा प्याज डाल दिया है बारीक कट करके, दो तीन हरी मिर्च डाल दी है बारीक बारीक कट करके, हरा धनिया आधा कटोरी हरा धनिया काट के डाल दिया है, आधा टीस्पून लाल मिर्च पाउडर, आधा टीस्पून हल्दी पाउडर, एक टीस्पून धनिया पाउडर और एक टीस्पून जीरा पाउडर डाला है। और एक टीस्पून इसमें हमने नमक डाल दिया है, स्वाद अनुसार डालिए आप। और एक टीस्पून हमने ये अमचूर पाउडर डाला है और एक पिंच हींग डाल देंगे। आप चाहे तो इसमें अजवाइन डाल सकते हैं। ये मैंने बेसन डाला है, आधा कप बेसन डाला है और आधा कप ही चावल का आटा डाला है। चावल का आटा डालने से बहुत ही क्रिस्पी जो पालक बड़ी बनती है, बहुत क्रिस्पी बनती है। इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। आप चाहे तो इसमें दो से तीन टेबल स्पून दही भी डाल सकते हैं, बहुत बढ़िया स्वाद आता है, या नींबू का रस डाल सकते हैं। थोड़ा थोड़ा पानी डाल के बस एक से दो टेबल स्पून हम पानी डालेंगे, क्योंकि पालक ही अपना पानी छोड़ता है तो उससे डो बनकर तैयार हो जाता है। देखिए हमने डो बनाकर तैयार कर लिया है और हाथ में ऑयल लगा लेंगे और इसके हम रोल बना लेते हैं, लंबे लंबे रोल बना लेंगे। इसे हमें भपाना है। देखिए इस तरह से हमने इतने मटेरियल में बड़े बड़े तीन रोल बन गए हैं और हमने एक जाली वाला बर्तन ले लिया है और इसमें हमने ऑयल लगा दिया है बहुत अच्छी तरह से और इस पर रख देंगे। या तो आपके पास स्टीमर है तो आप उसमें रख लीजिए। ये हमने एक बर्तन रख लिया है
या गंजी रख लीजिए।
और ऊपर से ढक्कन कवर कर देते हैं। जब भी आप गंजी रखें उसमें पानी आधा गंजी रखें और जो ऊपर का हमने जाली वाला बर्तन रखा है वो पानी में टच नहीं होना चाहिए, इसका आप ज़रूर ध्यान रखिए। और भाप में इसे पकने दीजिए 10 से 12 मिनट। देखिए 10 से 12 मिनट हो गया है। अब हम इसे एक बार चेक कर लेते हैं, टूथपिक लगा के देख लेते हैं। देखिए साफ़ निकल रही है, इसका मतलब ये रोल पक चुके हैं। अब हम फ्लेम बंद कर देते हैं। इसे हमने फुल फ्लेम पे बनाया है, बस 12 मिनट लगे हैं पकने के लिए। ठंडे हो गए हैं रोल। अब हम इसे कट कर लेंगे। इस तरह से पतले पतले स्लाइस में कट कर लेते हैं। इसे हम फ्राई करेंगे, या तो आप इस तरह से भी सर्व कर सकते हैं। अगर आपको विदाउट ऑयल खाना है तो आप इस तरह से सर्व कर दीजिए चटनी या सॉस के साथ में।
आप इस तरह से पालक रोल जो बनाया है, इसे आप स्टोर करके भी रख सकते हैं। भपा के आप ज़्यादा मात्रा में तैयार कर लीजिए और आप इसे 10 से 15 दिन तक फ्रिज में एयर टाइट डिब्बे में रख दीजिए। बहुत बढ़िया रहते हैं और जब मन चाहे आप इसकी स्लाइस करिए और या तो आप डीप फ्राई करके सर्व कीजिए या आप शैलो फ्राई कीजिए। बहुत ही बढ़िया लगते हैं। चलिए इसे हम थोड़ा तड़का लगा लेते हैं। हमने बस दो छोटे चम्मच इसमें ऑयल डाला है। ऑयल गर्म हो गया है। एक टीस्पून राई डाल दिया, दो सूखी मिर्च डाल दिया है और दो टीस्पून हमने तिल डाल दिया है। चार से पाँच कड़ी पत्ता डाल दिया है और इसे हम थोड़ा हिला लेते हैं। अब हम इसमें ये जो बड़ी बनाया है ये डाल देंगे। जो पालक बड़ी, ये बहुत ही देखिए स्वादिष्ट लगती है। इस तरह से आप रोस्ट कर लीजिए, ऊपर नीचे कर लेंगे। और अगर आपको एकदम रोस्ट चाहिए है, कुरकुरी चाहिए, तो आप ज़्यादा देर तक इसे थोड़ा रहने दीजिए फ्राइंग पैन में और धीमी आंच में इसे रहने दीजिए। देखिए ये हो गई है। उसी में हम ऑयल अलग से नहीं डालेंगे, बस उसी मटेरियल में हम दूसरा वाला डाल देते हैं। और जो बची हुई थी हमारे पास में पालक वड़ी, उसे ऊपर नीचे कर लेंगे। देखिए अगर आपको एकदम कुरकुरी खाना है तो आप इस तरह से थोड़ी देर तक धीमी आंच में रहने दीजिए। बहुत ही बढ़िया क्रिस्पी बनकर तैयार हो जाती है। देखिए हमारी बढ़िया बनकर तैयार हो गई है। इसे हमने सॉस और चटनी के साथ में सर्व किया है। आप यकीन नहीं मानोगे, इतनी बढ़िया ये बड़ी बनकर तैयार होती है और कम तेल में आप बना सकते हैं। पूरे परिवार के लिए आप एक से दो टीस्पून तेल में तैयार कर सकते हैं। आप ये पालक बड़ी ज़रूर बनाइए और मुझे कमेंट्स करके बताइए कि आपको ये पालक बड़ी कैसी लगी। आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, धन्यवाद, टेक केयर।